नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ये जो महीने की ख़राब शुरुआत कल हम लोगों को देखने को मिलने वाली है उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो पहले हम लोग प्राइस एक्शन का एनालिसिस करेंगे, फिर टाइम एनालिसिस के साथ उसको क्लब करके आज का ओपन इंटरेस्ट का डेटा क्या बता रहा है, ये सभी बातें इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे और फाइनल रिजल्ट क्या आएगा ये भी समझ लेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डेली चार्ट का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने एक जो चार्ट लगाया हुआ है वो स्पॉट का निफ्टी का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। सबसे पहले प्राइस एक्शन के कुछ मैं इंपॉर्टेंट कंसेप्ट में आपको सिखाना चाहता हूँ। जब भी हम लोग प्राइस एक्शन के रूल को समझना चाहते हैं तो एक इंपॉर्टेंट रूल रहता है, कौन से भी लेवल को अगर मार्केट मल्टीपल बार सपोर्ट करता है और उस सपोर्ट को अगर एक बार हम लोगों को ब्रेकआउट मिल जाता है तो ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट टाइम वो सपोर्ट लेवल के करीब जब भी मार्केट आएगा तो वो रेजिस्टेंस बन जाएगा। इस रूल को प्राइस एक्शन में बोलते हैं सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस वाला रूल। तो ये यूनिवर्सल रूल है, ये आपको सभी टाइम फ्रेम में काम करता हुआ दिखाई देगा। अभी इसके पीछे का साइकोलॉजी जब तक आप समझोगे नहीं ना, तब तक आप लोगों को इस रूल के बारे में ज़्यादा कुछ अंडरस्टैंडिंग नहीं हो जाएगा और फिर LIVE MARKET में इसको इम्प्लीमेंट करना आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस लेवल के करीब मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिला और इस लेवल के करीब मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिला। तो जो लोग लॉन्ग टर्म के हिसाब से ट्रेड करते हैं उनके हिसाब से मार्केट यहाँ पर निगेटिव हो चुका था और उन्होंने यहाँ पर सेल के पोजीशन बनाए हुए थे। लेकिन कुछ दो ऐसे ट्रेडर थे जो साइड लाइन पर बैठे रहते थे जिनका अपॉर्चुनिटी मिस हो चुका था। वो लोग वेट कर रहे थे कि मार्केट में कब जाके वो सेल के पोजीशन इनिशिएट करे। तो जनरली वो लोग क्या करते हैं, जब भी मार्केट इस रेजिस्टेंस लेवल के करीब आ जाता है तो मार्केट में एक रिट्रेसमेंट होने के कारण यहाँ पर उनको पुट के कॉल के प्रीमियम जो है वो अच्छे रेट के ऊपर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर वो अपने पोजीशन इनिशिएट करते हैं और यहाँ से मार्केट डाउन साइड के मोमेंटम को दोबारा कंटिन्यू करता है। ये प्राइस एक्शन का यूनिवर्सली एक्सेप्टेड थ्योरी है। अगर इस थ्योरी में अगर आपको कुछ डाउट रहेगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो मैं आपको दोबारा एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अभी यहाँ पर हम लोगों को कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना पड़ता है, पहला फोकस हम लोगों को करना पड़ता है ये दो दिन के ऊपर ओपन इंटरेस्ट के डेटा में किस तरीके का डेटा बना हुआ है और यहाँ पर जो सेलिंग इनिशिएट हुआ है वहाँ पर किस तरीके का डेटा बन चुका है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मार्केट में एक कम क्वांटिटी के साथ ही सही लेकिन फ्रेश सेल के पोजीशन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये हमें इंडिकेट करता है कि मार्केट इसी डाउन साइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है आने वाले समय में। तो यहाँ पर हम लोगों को किस तरीके से ट्रेड लेना है ये समझने के लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर। अभी आपके सामने मैंने पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। पहले मैं आज के दिन का रिजल्ट आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ। कल के वीडियो में मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ था कि मॉर्निंग बारह बजे तक मार्केट में जो है वो डाउन साइड का अपॉर्चुनिटी हमारे लिए हाई प्रोबेबिलिस्टिक रहेगा।
ये एज पर द मैंने टाइम एनालिसिस बताया हुआ था और फिर प्राइस एनालिसिस से भी मैंने आपको डिटेल बताए हुए थे। कल का वीडियो क्रॉस चेक करके आप यहाँ पर देख सकते हो। तो जैसा मैंने आपको बताया हुआ था उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो मार्केट इनिशियली गैप अप के साथ ओपन हो गया था। गैप अप के साथ ओपन हो जाता है तो जनरली रिटेल ट्रेडर का साइकोलॉजी पॉजिटिव रहता है, लेकिन हमारा टाइम एनालिसिस इंडिकेट कर रहा था कि मार्केट डाउन साइड का मोमेंटम दिखाएगा 12 बजे तक। तो अगर आप देखोगे तो मार्केट ने 12 बजे तक डाउन साइड का मोमेंटम दिखा दिया। हम लोग जनरली टाइम एनालिसिस में उसी टाइम फ्रेम को कंसिडर करना चाहते हैं जिसमें वन साइडेड मोमेंटम होने की सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हो। उसके बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट जो था वो एक रेंज बाउंड जोन में चला गया और इस रेंज बाउंड जोन में ज़्यादा कुछ ऑप्शन बायर को मुनाफा नहीं मिला। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, टाइम एनालिसिस और प्राइस एक्शन को क्लब करके ऐसे ही अपॉर्चुनिटी वाला पीरियड ढूंढते हैं। तो आपको जनरली पूरा दिन टाइम पे स्क्रीन के सामने बैठने की ज़रूरत नहीं रहती। आई टाइम एनालिसिस आपको एक दिन पहले ही बता देगा कि मार्केट में कब जाके बेस्ट अपॉर्चुनिटी आने वाला है। ये बेनिफिट है टाइम एनालिसिस का। कितने लोगों को टाइम एनालिसिस सीखने में इंटरेस्ट है, वीडियो को लाइक करके मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। मेरा जो भी एनालिसिस के या ट्रेनिंग के वीडियो रहेंगे कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे। फिलहाल के लिए सेबी की तरफ से जो वाइट पेपर आया हुआ था उसका रूल में कन्वर्जन होने का मैं वेट कर रहा हूँ। तो जैसे ही मार्केट में ये क्लियरिटी हो जाएगी हम लोग दोबारा अपना ट्रेनिंग स्टार्ट करने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करके मुझे ज़रूर बता दीजिएगा कॉमेंट सेक्शन में कि आपको कौन कौन से पॉइंट के ऊपर टाइम एनालिसिस में दिक्कत आ रही है। तो अभी देख लेते हैं कि कल के दिन मार्केट क्या करने की प्रोबेबिलिटी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, मॉर्निंग सेशन में हम लोगों को साढ़े दस बजे के बाद गिरावट देखने को मिलेगी। तो ऊपर की साइड में ये हमारा रेजिस्टेंस का लेवल निकल करके आ रहा है 19,140 के करीब का। तो कल के दिन मार्केट अगर इस लेवल से करीब नीचे आ जाता है तो यहाँ पे डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को इनिशिएट होता हुआ दिखाई देगा। ये one of the high probabilistic opportunity रहेगा। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी हम लोगों को कहाँ पर मिलने वाला है, तो नीचे की साइड में हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिल रहा है। इस सपोर्ट के करीब अगर आप देखोगे तो मार्केट ने मल्टीपल बार रिस्पेक्ट किया हुआ है। तो ये नीचे की साइड में उन्नीस हज़ार चौंसठ का जो लेवल है ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर मार्केट इस लेवल के नीचे आ जाता है तो यहाँ से फिर मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी रहेगा। मान लो कि कल के दिन मार्केट जो है वो market directly gap down open होता है, तो गैप डाउन के मौसम में हम लोगों को देखना पड़ेगा कि अपॉर्चुनिटी वाला जोन कहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो नीचे अगर आप देखोगे तो उन्नीस हज़ार चौंसठ का जो लेवल मैंने आपको बताया हुआ है, यहाँ से अगर गिरावट स्टार्ट हो जाती है तो मार्केट में हम लोगों को एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। इस फॉल में हम लोगों को फोकस करना पड़ेगा कि मार्केट कहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। अभी जब भी हम लोगों को प्राइस एक्शन के हिसाब से कुछ भी सपोर्ट नहीं मिल रहा रहता है तो हम लोगों को ओपन इंटरेस्ट का सहारा लेना पड़ता है। तो ओपन इंटरेस्ट में अगर आप देखोगे तो पुट की साइड में वहाँ पर one of the highest open interest उन्नीस हज़ार लेवल के करीब बन चुका है। तो कल के दिन हम लोगों को फोकस करना पड़ेगा कि मार्केट कहाँ पर ओपन होने के बाद गिरावट स्टार्ट हो जाती है। तो मॉर्निंग सेशन में जैसे भी हम लोगों को दिखाई देगा कि मार्केट जो है वो उन्नीस हज़ार लेवल के नीचे आता है, तो उन्नीस हज़ार लेवल के नीचे हम लोगों को एक डाउनफॉल देखने को मिल सकता है।
जहाँ पर यहाँ पर जितने भी लोगों ने बाय किए रहेंगे वो सब बायर लोग ट्रैप होने की आशंका यहाँ पर डेवलप हो जाती है। प्लस उनके साथ साथ मार्केट में यहाँ पर जैसे ही उन्नीस हज़ार के नीचे मार्केट सस्टेन करना स्टार्ट हो जाएगा तो उन्नीस हज़ार के नीचे मार्केट ने दोबारा फ्रेश सेल के पोजीशन बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये लेवल हमारे लिए अहम रहेगा, यहाँ पे कुछ अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अभी देख लेते हैं कि bank nifty हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है। कल के एनालिसिस के वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था, YouTube के ऊपर वो वीडियो अभी भी अवेलेबल है, चेक करके देखिए। ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल रहेगा, इसी लेवल से तेज़ गिरावट स्टार्ट हुई थी तो इसी लेवल से मार्केट दोबारा नीचे भी आ सकता है। तो नीचे आते समय मार्केट ने हम लोगों ने जो प्रिडिक्ट किया हुआ था उस तरीके का मोमेंटम दिखाया। अभी यहाँ पर वीडियो को कुछ टाइम के लिए पॉज कीजिए और मुझे बता दीजिए कि आपको यहाँ पर कुछ पैटर्न वगैरह दिखाई दे रहा है क्या। अभी मैं आपको दोबारा एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि कौन सा पैटर्न को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है। अगर आप देखोगे तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल बन चुका था ये रेजिस्टेंस पॉइंट। इसी रेजिस्टेंस को मार्केट ने दो बार रिस्पेक्ट किया हुआ है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हम लोगों को एक पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न। तो ये head and shoulder pattern indicate करता है कि एक नेक लाइन के नीचे का हम लोगों को क्लोज मिल चुका है पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर, तो मार्केट यहाँ पर डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को दिखा सकता है। जैसे हम लोगों को इंडिकेशन इस चार्ट के ऊपर मिल रहा है, वैसे ही bank nifty में अगर हम लोग जाते हैं तो bank nifty में भी हम लोगों को ये सपोर्ट विद द रेजिस्टेंस का जो कंसेप्ट आज मैंने आपको सिखाया हुआ है, यहाँ पर डार्क क्लाउड कवर पैटर्न भी हम लोगों को सेम इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट में रिट्रेसमेंट का दौर खत्म होके जो प्रीवियस वाला डाउन ट्रेंड यहाँ पर चल रहा था, इस डाउन ट्रेंड को मार्केट रिज्यूम कर सकता है। तो आने वाले वीक में आपको उस तरीके का मोमेंटम देखने की हाई प्रोबेबिलिटी है। तो कल के दिन के लिए हमारा अहम लेवल कौन सा हो गया, तो ये जो नीचे वाला लेवल अभी ब्रेक होता हुआ दिखाई दे रहा है 42,876 का, इसके नीचे मार्केट में डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो कल के दिन हमारी नज़र कहाँ पर रहेगी कि मार्केट कहाँ पर ओपन होता है। तो हम लोग सबसे पहले बात क्या करेंगे कि मार्केट ओपनिंग के बारे में देखेंगे। अगर कल के दिन मार्केट इस लेवल के करीब कहीं पे भी ओपन होता है, प्लस माइनस बीस पच्चीस पॉइंट आप पकड़ लो, तो यहाँ से मार्केट रिवर्स होने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी और इसे यहाँ से मार्केट डाउन साइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है। मान लो कि मार्केट जो है वो ऊपर की साइड में ओपन नहीं होता तो नीचे की साइड में इस वाले लेवल को ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है। तो जैसे ही मार्केट ओपनिंग के बाद इस लेवल को लो को ब्रेक करेगा, ये जो 42,797 का लेवल है, तो इसके नीचे दोबारा मार्केट में डाउन साइड रिज्यूम हो सकता है। ये हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी रहेगा। अगर मान लो कि market directly gap down open हो जाता है तो गैप डाउन ओपनिंग के बाद फिर हम लोगों को एज ए एग्रेसिवली काम करना पड़ेगा या फिर यहाँ पर प्राइस एक्शन बनने के बाद हम लोगों को देखना पड़ेगा। अगर कोई अच्छा अपॉर्चुनिटी आएगा तो अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। ये एजुकेशनल वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.